नागिन 5 का ट्रैक जितना ओर्डियंस को पसंद आ रहा है उससे कही ज्यादा शो में वीर और बानी की कैमिनस्ट्री को लोगों का प्यार मिल रहा है देखा जाए तो असल में शो में ये दोनों शुरुआत से ही गहरे दुश्मन की तरह दिखाई दिये हैं बानी है नागो में सबसे शक्तिशाली नागिन और वीर है चीलवंच से लेकिन दुश्मन होने के बावजूद दोनों उन्स्क्रीन पर जिस तरह से अपने किरदार को निभा रही है उनकी कैमिन्स्ट्री में जैसी सच्चाई नजर आती है उससे ये और्टियंस की फेवरेट चोड़ी बन चुकी है फैंस दोनों को एक साथ देखने के लिए बेसबर नजर आते हैं लेकिन आकिर क्या है वो सीक्रेट जो इन्हें एक परफेक्ट कपल बनाता है आखरीन दोनों के बीच ऑन स्क्रीन इतना जबरदस बॉन्ड दिखने का रास क्या है तो इस बात का अब लिखते हैं ऐसे में सुर्भी ने भी अपनी और वीर की केमिस्ट्री के इतना रियल दिखने का क्रेडिट शो के राइटर्स को ही दिया है और बताया है कि उनके शो के राइटर्स ने वीर और बानी के किरदार को इतनी खुबसूरती से लिखा है कि एक्टिंग करने के जब स्क्रीन पर आते हैं, छा जाते हैं। दूसरा राज, बानी ने राइटर्स और डिरेक्टर के काम की तारीफ तो की ही। साथ ही साथ शो के अक्टर्स को भी इस बात का क्रेडिट दिया। सुर्वी का मानना है कि बानी और वीर के किदार के हिट होने के पीछे, सुर्वी ने कहा कि वो और शरत अपने किदार को कैसे निभाना है इस बारे में ज्यादा नहीं सोचते हैं। और बिना ज्यादा रिहर्सल किये इसे नेच्रल तरीके से ही करने की कोशिच करते हैं। और ये ही ऑन स्क्रीन शो में मैचिक क्रेट कर देता है। आपको बता दी कि जैसा क्रेज, पानी और वीर के किर्दारों को लेकर देखने को मिल रहा है। वैसा ही नागिन 3 के सीजन के दौरान बेला और महीर के किर्दार को लेकर भी देखने को मिला था। आज भी ओर्डियन्स सुर्भी चुयती और पर्डवी पुरी को साथ देखने की मांग करते हैं और अब एक बार फिर से ये क्रेज देखने को मिल रहा है एक्टर सुर्भी चांदनाव और शरद मलोत्रा के ओन स्क्रिन केमिस्ट्री को लेकर और इसी के साथ ये चोड़ी टीवी की टॉप चोड़ियों में से एक भी बन चुकी है